लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई सांसद Chirag Paswan. Chirag Paswan अभी नई दिल्ली में हैं और दिल्ली में Chirag Paswan का लगातार लोगों से मिलना चल रहा है। आप देख रहे हैं तस्वीरों के माध्यम से कि पूर्व मंत्री श्रीमती शांति देवी अपनी पुत्री के साथ Chirag Paswan से दिल्ली में मुलाकात करती हैं। ये कहीं न कहीं मुलाकात लोकसभा से पहले कुछ राजनीतिक चर्चाएं हुई होगी मंत्री जी से। और बता दें कि Chirag Paswan लोकसभा में जिस तरीके से एनडीए गठबंधन में अभी तक से Chirag Paswan के सीट शेयरिंग पर कोई क्लियरिटी नहीं आई है बिहार के लोगों को, ये कहीं ना कहीं चिंताजनक है। बता दें कि हाजीपुर के पत्रकार संघ के अध्यक्ष एवं महाराष्ट्रीय ब्यूरो के ब्रजनंद पांडे जी Chirag Paswan से कल नई दिल्ली में मिलते हैं। बता दें कि Chirag Paswan की चर्चाएं भी है कि हाजीपुर से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। इसको लेकर हाजीपुर के लोग भी बहुत उत्साहित है कि चिराग जैसा सांसद मिल रहा है हमें। बता दें कि Chirag Paswan नई दिल्ली में लोगों से मुलाकात करते हैं, एक एक व्यक्ति से भी मुलाकात करते हैं Chirag Paswan और हाल जानते हैं ग्राउंड पर क्या। बता दें कि कल पूर्व मंत्री की मुलाकात कहीं ना कहीं यह राजनीतिक मुलाकात बताई जा रही है और कहीं ना कहीं चुनाव से पहले, ठीक लोकसभा से पहले मुलाकात ये कुछ राजनीतिक संकेत दे रहा है साथियों। बता दें कि पत्रकार संघ के अध्यक्ष ने Chirag Paswan से कल नई दिल्ली में मुलाकात की और हाजीपुर पर कई मंथन हुई। हाजीपुर की सर्वे बता रहा है कि Chirag Paswan एक भारी मत से विजयी होंगे अगर हाजीपुर से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं तो। बता दें कि Chirag Paswan के बहुत ही करीबी माने जाते हैं ब्रजनंदन पांडे जी और Chirag Paswan से उनसे कई बार वार्तालाप हो चुकी है। लेकिन लोकसभा चुनाव से पहले जिस तरीके से राजनीतिक रणनीतियाँ के तहत एक सलाह के तौर पर Chirag Paswan भी उनसे बात किए थे। लेकिन बता दें कि पूर्व मंत्री भी Chirag Paswan से कल मुलाकात करती हैं और अपनी बेटी रेखा पासवान जी के साथ। बता दें कि नई दिल्ली में बिहार सरकार की पूर्व मंत्री रह चुकी हैं रेखा देवी की माता जी शांति देवी और अपनी पुत्री के साथ मुलाकात करना Chirag Paswan से एक बहुत ही बड़ा राजनीतिक संदेश आ रहा है और हाजीपुर के पत्रकार मिलते हैं साथियों। तो अभी के लिए इतना ही। मैं अक्षय पासवान और आप देख रहे हैं एलजेपी बिहार।